श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों, आप सभी लोग जानते हैं कि 4 नवंबर 2022 को देवउठनी एकादशी पड़ रही है, जिस दिन भगवान विष्णु जी अपनी चार महीने की निद्रा के बाद उठ रहे हैं। दोस्तों, उस दिन देवउठनी एकादशी के दिन आप एक ऐसा विशेष उपाय कर सकते हैं, जिस उपाय को करने मात्र से अगर आप व्यापारी हैं या आपको धन की बहुत ज़्यादा कमी है या आपका कोई बिज़नेस है, कोई बड़ा व्यापार है जो कि मंदा चल रहा है, वो बिल्कुल नहीं उठ पा रहा है, बिज़नेस से जुड़ी हुई कोई दिक्कत है या धन से जुड़ी हुई कोई दिक्कत है, माँ लक्ष्मी आपसे प्रसन्न नहीं है, तो दोस्तों देवउठनी एकादशी के दिन आपको यह विशेष उपाय ज़रूर करना चाहिए। सबसे पहली बात, यह उपाय रात्रि का है जब आप लोग देवउठनी एकादशी की पूजन करेंगे। दोस्तों बस आप लोगों को एक सिक्का लेना है, एक रुपये का, दो रुपये का, पाँच रुपये का, दस रुपये का, ठीक है। एक रुपये का सिक्का उदाहरण के लिए हम लोग ले लेते हैं, तो आपको एक रुपये का सिक्का लेना है, ठीक है। देवउठनी एकादशी के दिन जब आप लोग रात्रि में पूजन करने के लिए बैठेंगे, किसकी पूजन करेंगे? शालिग्राम जी की, ठीक है। जब आप लोग तुलसी जी को वहाँ पर रखेंगे, शालिग्राम जी की पूजन करेंगे, तो आपको करना क्या है कि एक रुपये का सिक्का या जो सिक्का आप लोग ले रहे हैं उस सिक्के को अपने पूजन वाले स्थल पर रखकर उसके ऊपर तुलसी जी की शालिग्राम को विराजित कर कर फिर गन्ने की जो है वहाँ पर झोपड़ी बनाकर आपको पूजन करना है, ठीक है। बस यहाँ पर इतना ही यह काम है कि आपको उस सिक्के को जो है अपने पूजन वाले स्थान पर रखकर उसके ऊपर जो है तुलसी माता को विराजमान करना है, शालिग्राम जी को विराजमान करना है। विराजमान करने के बाद अपनी पूजन कर लीजिए। पूजन करने के बाद आपको करना क्या है कि इस सिक्के को वहीं पर रखे रहने देना है। सुबह ब्रह्म मुहूर्त में दूसरे दिन, ठीक है, सुबह सुबह चार बजे ब्रह्म मुहूर्त में उठकर आपको करना क्या है कि इस सिक्के को उठाकर, किस सिक्के को, जो सिक्का भी आपने रखा था देवउठनी एकादशी की पूजन में, उस सिक्के को वहाँ से उठाकर वहाँ पर लीपा पोती जब आप लोग करने जाएंगे, तुलसी को विराजमान उठाकर वहाँ से दूसरे का विराजमान करेंगे, तो उस सिक्के को उठाकर अपनी झोली में बांध लेना है। अपनी झोली में बांधने के बाद एक कटोरी में हल्दी भरकर रखना है। हल्दी भरकर रखने के बाद उस हल्दी भरी हुई कटोरी के अंदर इस सिक्के को रखकर अपने व्यापार, तो इस कटोरी को अब आपको अपने व्यापार वाली जगह पर या आपकी कोई दुकान है तो उस स्थान पर रख देना है, या आपकी कोई फैक्ट्री है तो उस स्थान पर इस कटोरी को जाकर रख देना है, उसमें वह सिक्का रख कर, ठीक है। रखने के बाद बस आपको सब कुछ भगवान पर छोड़ देना है, अपनी तरफ से पूरी मेहनत करना है। आप विश्वास मानिए कुछ ही दिनों में आपका बिजनेस इस स्थान पर पहुंचेगा जिसकी आपने कल्पना भी नहीं करी होगी। आपकी दुकानदारी बहुत आगे बढ़ जाएगी अगर आपने इस उपाय को पूरे मन और पूरे विश्वास से कर लिया है तो। दोस्तों इस सिक्के को आपको ब्रह्म मुहूर्त में स्नान करके ही उठाना है, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। आपको कोई भी समस्या आती है इस उपाय करने में कमेंट करके पूछ सकते हैं। ओम नमः शिवाय, jaybholebaba, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।